नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, सिर्फ तीन दिनों में पाएँ बवासीर से छुटकारा, यह है आज का हमारा टॉपिक आप सभी के लिए। बवासीर या पाइल्स एक खतरनाक बीमारी है। बवासीर दो प्रकार की होती है। आम भाषा में इसको खूनी और बादी बवासीर के नाम से जाना जाता है। कहीं पर इसे महेशी के नाम से जाना जाता है। खूनी बवासीर में किसी प्रकार की तकलीफ नहीं होती है, केवल खून आता है। पहले पखाने में लग के, फिर टपक के, फिर पिचकारी की तरह से सिर्फ खून आने लगता है। इसके अंदर मस्सा होता है जो कि अंदर की तरफ होता है, फिर बाद में बाहर आने लगता है। टट्टी के बाद अपने से अंदर चला जाता है। पुराना होने पर बाहर आने पर हाथ से दबाने पर ही अंदर जाता है। आखिरी स्टेज में हाथ से दबाने पर भी अंदर नहीं जाता है। बादी बवासीर रहने पर पेट खराब रहता है, कब्ज बना रहता है, गैस बनती है। बवासीर की वजह से पेट खराब रहता है हर वक्त, न कि पेट गड़बड़ की वजह से बवासीर होता है। इसमें जलन, दर्द, खुजली, शरीर में बेचैनी, काम में मन न लगना इत्यादि जैसे लक्षण होते हैं। टट्टी कड़ी होने पर इसमें खून भी आ सकता है। इसमें मस्सा अंदर होता है। मस्सा अंदर होने की वजह से पखाने का रास्ता छोटा पड़ जाता है और चुनन फट जाती है और वहाँ घाव हो जाता है। उसे डॉक्टर्स अपनी जुबान में फिशर भी कहते हैं, जिससे असहाय जलन और पीड़ा होती है। खूनी बवासीर का एक दिन में इलाज। अगर आप बवासीर से परेशान हैं, चाहे वो खूनी हो चाहे बादी, तो ये प्रयोग आपके लिए रामबाण से कम नहीं है। इस प्रयोग से पुरानी से पुरानी बवासीर एक से तीन दिन में सही हो जाएगी। इस इलाज से एक दिन में ही रक्तस्राव बंद हो जाता है। बड़ा सस्ता एवं सरल उपाय है, एक बार इसको जरूर अपनाएं। आइए जानते हैं इस प्रयोग को बवासीर को जड़ से खत्म करने के घरेलू उपाय। बादी बवासीर। गेंदे के फूल के पंखुड़ियों को 10 ग्राम की मात्रा में थोड़े से घी के साथ पकाकर दिन में तीन बार रोजाना सेवन करने से लाभ मिलता है। 10 ग्राम गेंदे के पत्ते, 2 ग्राम काली मिर्च को एक साथ पीसकर पीने से बवासीर के रोग में लाभ होता है। खूनी बवासीर। 5 से 10 ग्राम गेंदे के फूलों की पंखुड़ियों को घी में भूनकर रोजाना तीन बार रोगी को देने से बवासीर से बहने वाला खून बंद हो जाता है। गेंदे के पत्तों का रस निकालकर पीने से बवासीर में बहने वाला रक्त तुरंत बंद हो जाता है। रात के समय में 250 ग्राम गेंदे के पत्तों को और केले की जड़ को 2 लीटर पानी में भिगो दें और सुबह इसका रस निकाल लें। इस रस को 15 से 20 ग्राम की मात्रा में सेवन करें, इससे बवासीर रोग में आराम मिलेगा। खूनी बवासीर। खूनी बवासीर में गेंदे के फूलों का 5 से 10 ग्राम रस दिन में दो तीन बार सेवन करना बहुत ही लाभकारी होता है। गेंदे के फूल की पंखुड़ियों को पीसकर इसका 10 ग्राम रस निकाल लें।
इस रस को गाय के 30 ग्राम घी के साथ मिलाकर प्रतिदिन सुबह शाम पीने से खूनी बवासीर ठीक होता है। बवासीर की सूजन, गेंदे के फूल या पत्तों का रस निकाल कर पिएं, इससे बादी बवासीर के सूजन ठीक हो जाते हैं। जीरे का लेप अर्श पर करने से एवं दो से पाँच ग्राम जीरा उतने ही घी शक्कर के साथ खाने से एवं गर्म आहार का सेवन बंद करने से खूनी बवासीर में लाभ होता है। अनार के छिलके का चूर्ण नाग केसर के साथ मिलाकर देने से अर्श यानी कि बवासीर का रक्त स्राव बंद होता है। दो सूखे अंजीर शाम को पानी में भिगो दें। सवेरे के भिगोए हुए दो अंजीर शाम को चार पाँच बजे खाएं। एक घंटा आगे पीछे कुछ न लें। आठ दस दिन के सेवन से बादी और खूनी हर प्रकार की बवासीर ठीक हो जाती है। बवासीर को जड़ से दूर करने के लिए और पुनः न होने के लिए छाछ सर्वोत्तम है। दोपहर के भोजन के बाद छाछ में डेढ़ ग्राम यानी कि चौथाई चम्मच पीसी हुई अजवाइन और एक ग्राम सेंधा नमक मिलाकर पीने से बवासीर में लाभ होता है और नष्ट हुआ बवासीर के मस्से पुनः उत्पन्न नहीं होते हैं। हार सिंगार हार सिंगार के दो ग्राम फूलों को तीस ग्राम पानी में रात को भिगो कर रखें। सुबह फूलों को पानी में मसल कर छान लें और एक चम्मच खांड मिला करके खाली पेट खाएं। रोज एक सप्ताह खाने से बवासीर मिट जाती है। या हार सिंगार का बिना छिलके का बीज 10 ग्राम तथा काली मिर्च 3 ग्राम को लेकर के पीस लें और चने के बराबर गोलियां बनाकर खाएं। रोजाना एक एक गोली गुनगुने जल के साथ सुबह शाम खाने से बवासीर ठीक होती है। या हार सिंगार के बीजों को छील लें। 10 ग्राम बीज में 3 ग्राम काली मिर्च मिलाकर पीसकर गुदा पर लगाने से बादी बवासीर ठीक होती है। कपूर कपूर, रसोत, चाकसू और नीम का फूल सबको 10-10 ग्राम कूटकर पाउडर बना लें। मूली को लंबाई में बीच से काटकर उसमें सबके पाउडर को भरें और मूली को कपड़े से लपेटें तथा मिट्टी लगाकर आग में भून लें। भून जाने पर मूली के ऊपर से मिट्टी और कपड़े को उतार कर उसे सिलबट्टे यानी कि पत्थर पर पीस लें और मटर के बराबर गोलियां बना लें। एक गोली प्रतिदिन सुबह खाली पेट पानी से लेने पर एक सप्ताह में ही बवासीर ठीक हो जाती है। वन गोभी वन गोभी के पत्तों को कूटकर उसका रस निकालकर दिन में तीन से चार बार बवासीर के मस्सों पर लगाएं। इसको लगाने से एक सप्ताह में ही मस्से ठीक हो जाते हैं। मूली मूली के 125 मिलीलीटर रस में 100 ग्राम जलेबी को मिला करके एक घंटे तक रखें। एक घंटे बाद जलेबी को खाकर रस को पी लें। इस क्रिया को एक सप्ताह तक करने से बवासीर रोग ठीक हो जाता है। रीठा या अरीठा रीठा के छिलके को कूटकर आग पर जलाकर कोयला बना लें। इसके कोयले के बराबर मात्रा में पापरिया कत्था मिलाकर चूर्ण बनाकर रखें। लगभग एक ग्राम का चौथा भाग की मात्रा में लेकर मलाई या मक्खन में मिलाकर प्रतिदिन सुबह शाम खाने से मस्सों में होने वाली खुजली एवं जख्म नष्ट होते हैं। या रीठे के छिलके को जलाकर भस्म बनाएं और एक ग्राम शहद के साथ चाटने से बवासीर में खून का गिरना बंद हो जाता है। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।